Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. अगर आप लोगों ने वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक करने का पैसा नहीं लगता और फ्री की चीज़ छोड़ते नहीं हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जो RRB NTPC का एग्ज़ाम हुआ है 28 दिसंबर यानी कि आज, उसके फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के जीके प्लस कंप्यूटर के क्वेश्चन लेकर आई हूँ। और जितने भी जीके प्लस कंप्यूटर के क्वेश्चंस मैं आप लोगों को कराऊंगी वो 110% ऑथेंटिक होंगे, आपको एक भी क्वेश्चन यहाँ पर फेक नहीं मिलेगा। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आया था कि बाकू किस देश की राजधानी है? तो बाकू जो है वह अजरबैजान देश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा किसने दिया था? तो यह नारा स्वतंत्रता सेनानी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था और इनका जन्म 23 जुलाई 1856 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, शारदा एक्ट किससे संबंधित है? तो यह अधिनियम बाल विवाह निरोधक अधिनियम 1978 के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया था? तो यह प्रख्यात मलयाली कवि अक्कितम अच्युतन नंबूदिरी को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो आलू अनुसंधान केंद्र शिमला में स्थित है। मैं आप लोगों से एक्स्ट्रा बातें नहीं कर रही हूँ, सिर्फ आप लोगों को आंसर बता रही हूँ और यहाँ वो भी 100% जेन्युइन बता रही हूँ, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? तो वो थे नीलम संजीव रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन हैं? तो माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं वो हैं सत्या नडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि भारत की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भारत की भाषाओं से संबंधित है और इस अनुसूची में 22 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? आहा, लड्डू फूट गए, कितना इजी क्वेश्चन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन था, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 कहाँ पर आयोजित हुए थे? तो ये गुवाहाटी में आयोजित हुए थे। गुवाहाटी कहाँ पर है? असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यूआरएल की जो फुल फॉर्म है वो है uniform resource locator. Next question आया था, भारत के किस राज्य की सीमा सबसे लंबी है? तो वो है गुजरात, शायद तटरेखा थी तो वो है गुजरात की। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, कार्डियोलॉजी किससे संबंधित है? तो कार्डियोलॉजी हमारे दिल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, राज तरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो है कल्हण। नेक्स्ट था, वंदे भारत ट्रेन को किन दो राज्यों के बीच चलाया गया था? तो इस ट्रेन को दिल्ली से वाराणसी के बीच चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो उसमें अधिकतम जो सदस्य होते हैं उनकी संख्या होती है पाँच सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो कच्चा रेशम बनाने के लिए रेशम के कीटों का पालन सेरीकल्चर या रेशम कीट पालन कहलाता है, यानी कि रेशम के कीटों का पालन ही सेरीकल्चर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, चिकनकारी कढ़ाई किससे संबंधित है? तो चिकनकारी कढ़ाई लखनऊ से संबंधित संबंधित है, यानी कि लखनऊ से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि एम आई सी आर की फुल फॉर्म क्या होती है? तो एम आई सी आर की फुल फॉर्म होती है magnetic ink character recognition. Next question पूछा था, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? ये भी एकदम लड्डू आ गया, लड्डू बन गया, संक्रांति आ रही है खा लेना, यानी कि ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? सीपीयू को। बहुत ही ईजीएस्ट क्वेश्चन आया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन था, बिहार के राज्यपाल कौन हैं? तो वो है फागू चौहान। यहाँ से आप लोगों के सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन शुरू होते हैं, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस मैंने कलेक्ट किए हैं, आप लोगों ने इतनी वीडियो देख ही ली है तो पता चल ही गया होगा कि क्वेश्चंस जेन्युइन हैं या फिर फेक हैं। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये क्वेश्चन 110% जेन्युइन है। पहला क्वेश्चन था कि टैक्सोनॉमी का जनक किसे कहा जाता है? तो टैक्सोनॉमी का जनक कार्ल लीनियस को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो आइंस्टीन का विशेष सापेक्षता का सिद्धांत सबसे पहले 1905 में प्रस्तावित किया गया था, यानी कि ये सिद्धांत किसने दिया था? तो वो आइंस्टीन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जो कॉमनवेल्थ हैं वे सबसे ज़्यादा किस देश में हुए हैं? पांच बार। तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने पांचवी बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की है, तो ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा बार कॉमनवेल्थ हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, हो सकता है ये क्वेश्चन थोड़ा सा इधर उधर हो गया हो मुझसे, तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है ऐसा ही कुछ पांचवी बार कॉमनवेल्थ पूछा था, तो इसका आंसर ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारतीय साहित्य अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये जो स्थित है वो दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन को हुई थी और कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है? तो इंद्रधनुष के सात रंगों के समान इस मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य सन 2020 तक उन सभी बच्चों का टीकाकरण कराना है जिन्हें टीके नहीं लगते, यानी कि जो मिशन इंद्रधनुष है वो किससे संबंधित है? तो बच्चों के टीके लगवाने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, जापान की मुद्रा क्या है? ये तो बहुत ही लड्डू क्वेश्चन आ गया, आप लोग आराम से करके आए होंगे। तो जापान की जो मुद्रा है वो है जापानी येन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि संगीत के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो संगीत के क्षेत्र में ग्रेमी अवार्ड दिया जाता है और ये ग्रेमी अवार्ड को अमेरिका का संस्थान National Academy of Recordings Arts and Sciences देता है। कौन देता है? तो अमेरिका का संस्थान National Academy of Recordings Arts and Science देता है, क्योंकि हो सकता है ये क्वेश्चन आप लोगों के आने वाले एग्जाम में पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि जलियांवाला बाग के समय वायसराय कौन था? तो जलियांवाला बाग के समय जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड कैनिंग। जलियांवाले बाग से दो क्वेश्चन आए थे कि जलियांवाला हत्याकांड कब हुआ था और उस समय वायसराय कौन था? तो वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि आर्थिक विज्ञान का 2020 का पुरस्कार किसको दिया गया है, यानी कि इकोनॉमिक के क्षेत्र में किसको पुरस्कार दिया गया था? तो वर्ष 2020 के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार अमेरिकी अर्थशास्त्री पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को दिया गया है और उन्हें यह पुरस्कार नीलामी के सिद्धांत में सुधार के लिए और नए नीलामी प्रारूपों के आविष्कार करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि 2020 का बेस्ट फिल्म फेयर अवार्ड किस फिल्म को दिया गया है? ये अवार्ड आया था लेकिन मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, फिल्म के लिए पूछा था, एक्टर के लिए पूछा था, किसके लिए पूछा था। तो यहाँ मैं आप लोगों को सारी चीज़ें कंफर्म कर देती हूँ, जो भी आपका क्वेश्चन रहा होगा आप लोग उस पर टिक करके आए होंगे। तो फिल्म फेयर अवार्ड 2020 कौन सी मूवी को मिला है? तो वो गली बॉय को मिला है। और जो बेस्ट फीमेल डेब्यू का अवार्ड दिया गया था वो अनन्या पांडे को दिया गया था। और अवार्ड बॉलीवुड का सबसे popular award show Filmfare award 2020 शुरू हुआ था, यानी कि ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर अवार्ड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कि जलियांवाला हत्याकांड के समय गवर्नर जनरल, वो पूछा था आपसे वायसराय, वो कौन थे? तो वो थे लॉर्ड कैनिंग। और ये कब हुआ था, ये भी डेट आई थी, तो ये 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि भाभा परमाणु अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी का लेवल कम होने पर हड्डियों को नुकसान पहुंचता है। हालांकि यह विटामिन दिल, मस्तिष्क और प्रतिरक्षा तंत्र के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है। हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार विटामिन डी की कमी से मेटाबॉलिक सिंड्रोम, हृदय रोगों का और प्रजनन क्षमता से जुड़ी प्रॉब्लम होती है, यानी कि मेन जो प्रॉब्लम होती है वो हड्डियों से रिलेटेड होती है। तभी तो हम लोग कहते हैं कि विटामिन डी की कमी है तो सूरज से लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि पाई का आविष्कार किसने किया था? तो भारत में पूछा जाए तो आर्यभट्ट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड द्वीप दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है जो आर्कटिक और अटलांटिक महासागर के बीच स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, गोल गुंबज कहाँ पर स्थित है? तो गोल गुंबज कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट पूछा था, मोपला विद्रोह कब हुआ था? तो मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा था, उत्तराखंड में कौन सी योजना चलाई गई है? तो ऐसी बहुत सारी योजनाएं चलाई जाती हैं, तो ये ऑप्शन पर डिपेंड करता है कि कौन सी ऑप्शन दिया गया था वहाँ पर। तो अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। नेक्स्ट था, यूएनडीपी का मुख्यालय कहाँ है? तो ये न्यूयॉर्क में स्थित है। और पूछा था कि उर्वरक क्रांति, उर्वरक क्रांति से भी आया था, उर्वरक क्रांति का रंग कौन सा होता है? तो इसे धूसर क्रांति, ग्रे क्रांति भी कहा जाता है। यहीं पर वीडियो फिनिश होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। Thanks for watching the video.